हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसी महिला के बारे में बताने जा रहे हैं जो उत्तर प्रदेश के वाराणसी की रहने वाली हैं। उनका नाम शिवांगी सिंह है। वह राफेल उड़ाने वाली पहली महिला पायलट बनने जा रही हैं। उनकी इस ऐतिहासिक सफलता पर परिजन फूले नहीं समा रहे हैं। परिजनों ने घर पर एक दूसरे को मिठाई खिलाकर बधाई दी। दुनिया के सर्वोत्तम श्रेणी के युद्धक विमानों में एक राफेल की पहली महिला पायलट बनने जा रही हैं फ्लाइट लेफ्टिनेंट शिवांगी सिंह। शिवांगी सिंह ने रचा इतिहास, राफेल की पहली महिला पायलट बनी। शिवांगी सिंह लड़ाकू राफेल विमान उड़ाने वाली पहली महिला पायलट बन गई हैं। शिवांगी को राफेल विमान के स्क्वाड्रन की पहली महिला पायलट बनने का गौरव हासिल हुआ है। उन्हें देश के सबसे ताकतवर राफेल विमान उड़ाने की जिम्मेदारी मिली है। शिवांगी की पोस्टिंग इस समय राजस्थान में है। राफेल जैसे ही भारतीय वायुसेना के बेड़े में शामिल मिग 21 बाइसन की जगह लेंगे। शिवांगी इस भूमिका में आ जाएंगी। हैदराबाद में ट्रेनिंग पूरी होने के बाद शिवांगी इस समय मिग 21 की फाइटर पायलट हैं और वह राजस्थान में हैं। इधर राफेल उड़ाने के लिए चयन होने के बाद शिवांगी सिंह के फुलवरिया स्थित घर में जश्न का माहौल है। राफेल लड़ाकू भारतीय वायुसेना में शामिल। 10 सितंबर 2020 को पांच राफेल लड़ाकू विमानों की पहली खेप अंबाला एयरबेस में पर औपचारिक रूप से भारतीय वायुसेना में शामिल की गई थी। ये विमान वायुसेना के सत्रहवें स्क्वाड्रन गोल्डन एरो का हिस्सा बने। अंबाला में ही राफेल फाइटर जेट्स की पहली स्क्वाड्रन तैनात है। इस स्क्वाड्रन में 18 राफेल लड़ाकू विमान, तीन ट्रेनर और बाकी 15 फाइटर जेट्स होंगे। भारत ने फ्रांस के साथ 36 राफेल लड़ाकू विमानों का सौदा किया है। इनमें से पांच जेट भारत पहुंच चुके हैं और वायुसेना की अंबाला स्थित गोल्डन एरो स्क्वाड्रन का हिस्सा बन चुके हैं। पांच विमान अगले महीने यानी अक्टूबर में भारत आएंगे। शिवांगी को फाइटर पायलट बनने का जुनून था।
शिवांगी सिंह को फाइटर पायलट बनने का जुनून उनके कर्नल रह चुके नाना से मिला था। साल 2015 में यह सपना तब पूरा हुआ जब भारतीय वायुसेना में उनका सिलेक्शन फ्लाइंग अफसर के रूप में हुआ था। शिवांगी सिंह के बारे में आइए आज हमको आज हम आप सबको बताते हैं। शिवांगी सिंह का चयन भारतीय वायुसेना में साल 2015 में हुआ था और साल 2017 में कमीशन मिला था। शिवांगी की पढ़ाई सेंट मैरी कॉन्वेंट स्कूल से हुई। वह कक्षा एक से आठ तक यहीं पर पढ़ी। उसके बाद नौ से बारह तक की पढ़ाई सेंट जोसेफ शिवपुर से पूरी की। बाद में बीएससी की पढ़ाई साल 2013 से 15-16 तक सनबीम वुमेन्स कॉलेज वरुणा से की। इसी दौरान तीन साल बीएचयू से एनसीसी की छात्र भी रही हैं। शिवांगी सिंह दिल्ली में गणतंत्र दिवस पर परेड में 2013 में उत्तर प्रदेश टीम की प्रतिनिधि रह चुकी हैं। वह अम्बाला में भारत के सर्वश्रेष्ठ फाइटर पायलटों में से एक विंग कमांडर अभिनंदन वर्धमान के साथ भी रह चुकी हैं। आज के लिए बस इतना ही। अब मिलते हैं अप, अपनी नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।